हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है Google का नाम Google से पहले क्या था? आइए जानते हैं ऐसे ही पांच amazing facts. नंबर वन, सभी महाद्वीपों के नाम उसी अक्षर से समाप्त होते हैं जिससे वो शुरू होता है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। एशिया ए से शुरू होता है और ए पर ही ख़त्म होता है। उसी तरह Africa, Europe, Antarctica, Australia, North America और साउथ अमेरिका भी है। नॉर्थ और साउथ दिशा को दर्शाता है। नंबर टू, टाइपराइटर वो सबसे लंबा शब्द है जिसे लिखने के लिए कंप्यूटर या लैपटॉप के कीबोर्ड का सिर्फ ऊपरी लाइन ही इस्तेमाल किया जाता है। नंबर थ्री, रिदम अंग्रेजी का एक ऐसा लंबा शब्द है जिसमें कोई भी वॉयल या स्वर नहीं होता है। नंबर फोर, आप कई जगह पर घोड़े पर बैठे हुए शहीद या फिर महान व्यक्ति की मूर्ति तो देखे होंगे। अगर उस घोड़े के सामने के दो पैर ऊपर हो, इसका मतलब है कि वो युद्ध करते करते शहीद हुए हैं। अगर घोड़े के एक पैर ऊपर हो, इसका मतलब है कि युद्ध में जख्मी होने के कारण शहीद हुए हैं। और अगर चारों पैर ज़मीन पर हो, उसका मतलब है कि उनकी नेचुरल डेथ हुई है। नंबर फाइव, अगर आप एक के बाद सौ जीरो लगाओगे तो इस संख्या को गोगोल कहते हैं, जो कि Google का नाम था पहले, बाद में इसे Google कर दिया गया है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और bell icon ज़रूर दबाइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।